नमस्कार दोस्तों मेरा नाम राजश्टेगोर है बहुत सारे इंशोरेंस मैनेजर्स के लिए युनिट मैनेजर्स के लिए इंशोरेंस रिक्रूटर्स के लिए एजन्ट रिकूट्मेंट एक बहुत बड़ा चुनावती है लोग आते हैं मेरे को बार-बार पूशते रहते हैं सर में रिक्रूट नहीं कर पा रहा हूं क्या करूं कैसे रिक्रूट करूं मैं हमेशा कहता हूं कि दिरज़े concept called telling versus selling जब जब लोग telling करते हैं तो recruit करने में बहुत मुश्किल होता है जब आप selling करते हैं तो recruitment बड़े आसानी से कर पाते हैं यानि insurance agency के बारे में आप अगर prospect के पास गया और उनको बतारे लगे कि आप insurance agent बन जाते हैं तो यह benefit मिलेगा इतना income मिलेगा आप यह foreign tour में जा सकते हैं यह गाड़ी खरी सकते हैं यह package है यह मिलेगा वो मिलेगा यह सब के सब जब लोग सुनते हैं तो उनको agent बनने में इच्छा जागरूत नहीं होते हैं याद रखे द्रिजे सेंग people don't care how much you know until they know how much you care जिसका मतलब लोगों को कदर नहीं है कि आप कितना जानते हैं जब तक वे जानते नहीं हैं कि आप में कितना कदर है यानि insurance agency बेचने के लिए आपका कदर जागरूत दिखाना ल selling करेंगे कैसे कहते selling is the art of asking the right kind of questions सही प्रकार की सवाल पूछ पाना ही selling है यह जो किताब how to recruit insurance agency किताब में page number 99 में मैंने list किया था 18 questions आप किसे भी आदमी के पास जाकर यह 18 question पूछ लीजिए और by the 18th question आप सही तरीके से पूछते पूछते हर आदमी अपनी आप कहेगा कि एजेंट बनना है और यह अठारा question कैसे आप पूछ सकते हैं क्या यह 18 questions यही चीज हम सिखाने वाले 4-day training on agent recruitment यह field training वाला प्रोग्राम में हम सिखाने वाले हैं डेले में 6789 September को यह होने वाला है आप ज़रूर आईए और एटेंट करेंगे